क्या आप भी परेशान हैं अपने जोड़ों के दर्द से? आज मैं बताती हूँ एक ऐसा उपाय जो आपके जोड़ों के दर्द से आपको कर देगा बिल्कुल मुक्त। आज मैं टीवी देख रही थी, एकदम से बेल बजी और बेल बजते ही मैंने देखा लखन घर पर वापस आ गए थे, जहां पर लखन के घुटनों में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था। पहले तो मुझे समझ नहीं आया मुझे क्या करना चाहिए, लेकिन जितना समझ आया मैंने वही किया। पहले मैंने स्प्रे ढूंढा, घर पर हमें इजीली स्प्रे मिल जाता है, तो मैंने सोचा स्प्रे से तो काम बन ही जाएगा। फाइनली मुझे स्प्रे मिला और मैं दौड़ भाग के चली गई लखन के पास, घुटनों में लखन के स्प्रे लगाने के लिए। और आप यहाँ पर देखोगे अच्छे से स्प्रे लगाने के बाद मैंने बोला कि वॉक करो। थोड़ी देर वॉक करते ही घुटना और पेन खाने लगा। इसका मतलब था अभी भी दर्द हो रहा है लखन को। फिर मैं भागी किचन की तरफ, जहाँ पर मैंने आइस पैक लिया। आइस पैक से तो मुझे लगा आराम मिल ही जाएगा, क्योंकि एक आइस पैक ऐसी चीज़ है जो आपको बहुत आराम देती है, चाहे आपके कहीं पर भी पेन हो रहा हो या फिर हो रही हो स्वेलिंग। यहाँ पर मैंने पाँच से दस मिनट तक पैर दबाए, आइस पैक लगाया। उसके बाद लखन को बोला वॉक करने के लिए। लखन को बहुत अच्छा फील हो रहा था, मुझे ऐसा लग रहा था काम चल पड़ा, लेकिन ऐसा नहीं था। लखन के पेन बढ़ता जा रहा था, लेकिन हम सोचने के अलावा कुछ कर नहीं रहे थे। रोहित और मैं सोचे जा रहे थे कि ऐसा क्या करें कि पेन एकदम से गायब हो जाए। फिर हमें हम, हमारी दादी का एक नुस्खा याद आया, जो कि था ये। आपको कुछ नहीं करना है, बस घर में ही कुछ चीज़ लेनी है, जैसे कि प्याज, लहसुन और एक रेसिपी बनानी है ऑयल वाली। जैसे जैसे मैं बना रही हूँ वैसे वैसे ही आपको बनानी है। यहाँ पर मैंने लहसुन को चॉप कर लिया है, प्याज को चॉप कर लिया है। उसके बाद एक पैन लिया है, गैस ऑन की है और उसमें डाल दिया है सरसों का तेल। सरसों का तेल बहुत इंपॉर्टेंट है इसके लिए। सरसों के तेल के अंदर मैंने सबसे पहले प्याज और लहसुन डाल दिया। उसके बाद आप देखोगे लौंग, इलायची, जीरा, मेथी दाना, काली मिर्च, हल्दी सब रखा हुआ था। इन सभी को मैंने एक एक करके इस तेल के अंदर पका दिया। पकाना है आपको कम से भी कम दस मिनट के लिए, जब तक कि तेल बिल्कुल काला ना हो जाए और उसके अंदर की प्याज लहसुन जल ना जाए, तब तक आपको इसको पकाते रहना है। आटा गूंदा हुआ तो हर किसी के घर में रख, रखा ही रहता है, अगर नहीं है तो रख, अगर नहीं गुदा तो गूंद के रख लो और बना लो उसका बहुत बड़ा डो। डो बनाने के बाद उसका एक राउंड राउंड सर्कल बनाना है आपको, ठीक इसी तरह जैसे मैं बना रही हूँ। मुझे ये थोड़ा सा छोटा लगा तो मैंने सोचा चलो थोड़ा सा बड़ा किया जाए। पहले स्ट्रेनर से स्ट्रेन कर लिया जाए। तेल और आटा मैंने दोनों ले लिए थे। अब मैं चली लखन के पास, जहाँ पर लखन दर्द से जूझ रहे थे। मैंने सोचा क्यों ना अब लखन के पैरों पर ये लगाया जाए, देखते हैं कितना आराम मिलेगा। और सच में लखन के घुटने के ऊपर मैंने ये लगा दिया। मुझे डाउट हो रहा था खुद पर और रोहित पर कि ये नुस्खा काम करेगा या नहीं। लखन को लग रहा था ये कोई पागलपंती हो रही है, लेकिन ये सच नहीं है। आपको ठीक इसी तरह घुटनों के ऊपर आटे की लोई लगा देनी है अच्छे से, और उसके साथ साथ ही आपको तेल को अच्छे से डाल देना है, पोर कर देना है उस डो के अंदर।
ठीक इस तरह जैसे हम दिए के अंदर डालते हैं। तेल लगाते ही लखन को थोड़ा सा आराम लग रहा था। ऐसा गरम गरम तेल अगर पैरों में लग जाए तो बहुत ही आराम मिलता है। ये मैंने आधे घंटे तक मसाज की और उसके बाद बोला कि वॉक करके देखना कि होता है या नहीं पेन ठीक। और सच में लखन का पेन एकदम से गायब हो गया और लखन भागने लगे। अगर आपके मम्मी पापा के जोड़ों में दर्द रहता है तो ये रेमेडी ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट्स में आके बताना। Bye bye, we love you all.